सब्सक्राइब करता है और किस तरीके से अगर आप एक ब्लॉगर है तो आप गूगल क्वेश्चन्स हब कर सकते हैं अपनी ब्लॉग या वेबसाइट पर लेकिन यहां पर यह जानना जरूरी है कि गूगल क्वेश्चन्स हब एक्शियल में काम कैसे करता है किस तरीके से यह काम करता है किस तरीके से आपकी वेबसाइट पर ट्राफिक सेंड करता है किस तरीके से लोग जो है गूगल के माधियम से आपकी ब्लॉग या आपकी वेबसाइट को विजिट करते हैं और कैसे आप को यहां पर ज़ाधा से ज़ाधा ट्राफिक यहां से मिलता है आप COVID by करते हैं ऐसी कि पारे में और इसको क्यां किसे करना है यह इस मैं आपक को बता करने हैं छो नपको गester करते हैं तो यहां पर जब आप blogger को ऑण करते हैं जैसे आप use लाता है तो पक्का है कि अगर ब्लॉग इंग से रिड़ज़ कर देगा एक्ट कोई नया प्रोड़क्ट कर रहा है तो पक्का है कि preservedaste पर किसी ब्लोग या वेबसाइट पर मेंशन करी देता है कि कोई ना कोई प्रोड़क्ट लॉइंच हुआ है ठीक है तो यह अभी हम इसके बारे में बात करें गूगल क्वेश्टिंस हब के बारे में यहां पर देख सकते हैं यह कुश्टिंस हब है लेकिन यहां पर कोई ना कोई दाउट रहता है कि कौन सा कोई ना कोई डाउट रहता है तभी आप जो कई और जो आपको जानना होता है तो यह उसके लिए गर हम बात करें तो बहुत important होता है question साब आपको answer भी मिलेगा यहां से और आपको जो है कि question भी पूछ सकते हैं और खास करके यहां पर important सबसे important point यह है कि आपको यहां से traffic भी मिलेगी बहुत ज़्यादा traffic मतलब बहुत ज़्यादा लेकिन हम यहां पर बात करते हैं कि actual में एक काम कैसे करता है sign up करना है मैं आपको वीडियो के end तक बन रही है आपको मैं बता दूँगा किस तरीके से करते हैं लेकिन आज हम यह बात कर लेते हैं यह काम कैसे करता है उसके लिए हम चलते हैं एक ज्यकी हम जूआ की आपने एक नयी databases नहीं करेंगे और मैं आपको लेके चलूँगा है यहां पर आपको क्ता करता है तो यह सब्सक्राइब करना है ट्टीक यहां पर यहां पर सेक्टाहूं त्ट तो आपको हम यहां कैसे करता तो यह को आना है स्क्रॉल करके जब नीचे की तरफ आएंगे तो यह रहा आपका Google questions hub का एक नया डेक्सवोट ठीक है कुछ इस तरीके का यह आपको देखने को मिलता है ठीक है अब आप सपोच किजिए कि आपने Google questions hub में sign up कर रखे हैं आप एक blogger है और आपने Google questions hub को sign up कर रखा है वहाँ पर आपनी जो भी लोग questions पूछ रहे हैं जिनको जो भी doubt है वो पूछ रहे हैं और आप उनको answer दे रहे हैं ठीक है अंसर दे रहे हैं इसका मतलब है कि वो user या फिर उससे मिलता जूलता question से और भी user होते हैं और भी audience होती है जो कि वो search करती है और वहाँ पर हो सकता है millions में audience होती है बहुत सारे audience होती है ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत कम वृटिश्छ होती है Limited audience कुछ नहीं होती है काउस करके वो questions कितना ज़्यादा लोग search कर रहे है यह importance रखता है ठीक तो यहां में बात कर लेता है यहां पर यह question लिखा है Oh, how to make website easy way टिया गया पर दिखेंगे सा लोकों और अंसर दिया अब अंसर देने का मतलब यह है कि जब पर उसके साथ में अपनी आप उसके साथ में उसको बताते यह कैसे यह जो आप आप छोड़को अ एक हाइपरिक बना देते हैं या फिर उसको लिंक छोड़ देते हैं ऐसा समझ लेजिए अप उसको वहां पर देते हैं ठीक है या फिर आपने का नाम देते हैं अब युज़र को जयदा जानकारी सुझायी तो आप माले लिग पर क्लिक करते हैं को म laugh पर यह वाला question do they have a website ठीक है यह वाला questions यह 10 month पहले इसको जोई की पूछा गया था यह questions को और इसके 11 answer आये हैं ठीक है 11 answer आये हैं अब अगर मान लीजे यह question जिन लोगों ने भी पूछा है जो जो लोग को doubt होगा इस questions पर तो यह सर्च कर रहे होंगे website में पक्का है Google में सर्च करेंगे और सर्च करेंगे तो यहां पर जो answer दिया गया है जो व्यक्ति पहले answer देता है या फिर जो लोगों ने भी answer दिया है उन answer को जो क्लिक करके लोग उनकी website पर जाते हैं वहां पर ट्राफिक मिलती है उनको बहुत अच्छी traffic गेन करते हैं ठीक है और भी तरीका इससे ट्राफिक लेने का वह भी मैं आपको बताऊंगा एक और नया method है उसके तरीके में आपको बता दूँगा यहां पर देखिए इस website के बारे में बोल रहा है कि यहां पर नीचे आप देखेंगे तो यहां पर कोई भी answer नहीं दिया गया है इसका मतलब भी है कि यह questions ज्यादा लोग search नहीं कर रहे है जो सबसे ज्यादा गूगल में search किया जा रहा है उसकी मैं आपको बता दे रहा हूं कि उसका जोई की searching भी दिखाएगा आपको बहुत सारी चीज़े दिखाएगा एक टूल से उसका use करना हो पड़ेगा आपको जैसे कि आपने जो की keyword anywhere जैसा keyword आपने देखा होगा वो जैस कि आपके help करता है जब गूगल में आप search करते हैं तो आपको help करता है कितना keyword जोई कि आपके अंदर है कितनी website के अंदर है वो सब help करता है लेकिन वैसे ही एक और टूल है जो कि Chrome extension है जिसका use करना होता है उसके बाद आपको Google questions hub में आपकी help करता है कि कि किस तरीके से आप आ साथ हृँ तो यह जो एक नया feature है अगर हम बात करें यह जो फीचर है को से गोगल क्का शृब करता है यहां पर पर गूगल क्रिक्तिड f o करेंगे तो आपको पक्काई कि इसको सच कर लेते हम और इसको सच करेंगे तो नीचे की तरफ आप आएंगे तो यह देखने को मिलेगा ठीक है अब देखने को मिलेगा या नहीं कि कि बहुत विनिफिट मिलेगा है देखिए वाट इस ब्लॉगिंग बहुत जन ने पूछा है और यहां पर अंसर जो एक दस लोगों ने दिया है अब जिन लोगों ने अंसर दिया उनके उपर जो भी वाट इस ब्लॉगिंग सर्च करके आते होंगे उनको ट्राफिक मिलती अब यहां पर यहां पर कुछी सरीकरा दिखाई दे रहा है तो यह अंसर देने का मतलब यह देखिए लिंग इना च्छोड़ दिए टाविकर कि यहां से जाता है बहुत ही ली ट्राफिक मिलता है ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत ज़्यादा प्रॉलम होता है यह आपको बस य कि आप जो गूगल कुष्टिन अब को साइनअप कर लेते हैं साइनप करने के बाद यह सारी चीज़े सो करती है कि आपके पर ट्राफिक आ कितनी रही है ठीक है वो सारी चीज़े तो छलिए अब हम बात कर लेते हैं Google कि हम करते हैं और एक है करके हम हर एक टुटोरियल के बारे इसके हर एक स्टेफ बारे में बात करेंगा और यहां से ट्राफिक कैसे मिलती है वह समय किरें तो क्लिक करना यहां पे और इसे क्लिक करेंगे, तो आपने जोबी गुगल Kung जोई कि आ जाएगा और अगर आपने लॉग इन नहीं किया है तो डेफिनिटली वह नहीं आएगा लेकिन मैंने अल्री लॉग इन कर रखा है बहुत सारी जीमेल से तो यहां पर मेरी तीन-चार जीमेल अल्रेडी हैं यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं यह तीन-चार जी करना है ठीक है अलाव कर देना है इसको और कंटीनिव करना अप्रूबल यह नेक्स 30 देड में दे देते हैं आपको विदिन 30 देज के अंदर अंदर आपको अप्रूबल मिल जाता है अगर अप्रूबल मिल गया तो डेफिनेटली यहां से बहुत अच्छा आपको करिएगा ठीक है तो जैसे मैंने लागिन किया डिखी जिए मेरा यह ब्लॉगर का अकाउंट आ चुगा है मतलब साइट आ चुका है ऑटोमेटिक डिटक कर लेगा यह और ऑटोमेटिक यह आ जाएगा उसके बाद जैसे आजाता है यह करना है आपको नेक्स और नेक्स करने ब्यूटी हो गया मतलब जिसमें आपकी जिस भी ऐसे आपकी बिलोंग करती है वेशाइट उस चैटेगरी को आपको सलेक्ट करना है ठीक है सलेक्ट करने के लिए क्या करना होगा जैसे कि मैं लिए मेरी वेबसाइट है इंटरनेट टैली कॉम फिर जॉब गॉवर्मेंट होग करने के बाद जो है कि क्या करूंगा यहां से कुछ टॉपिक सर्च करना आपको जैसे कि यह रहा टॉपिक यह दिखा रहा है इन्वेस कोई टॉपिक आपको सेलेक्ट करना कौन सी टॉपिक पर आपकी ब्लॉग को दिखाई जाए और जो भी आप अंसर देंगे कौन से टॉप लोगों के जवाब करने के लिए बहुत काम आएगी प्राइज को कोहिए तो हम बता सकते हैं उसके बाद कर देना है क्यूंकि करने के लिए पूछा पूछा जा रहा है पूछा जा रहा है अगर आप उसके अंसर जानते हैं तो डफिनिटली इसको क्या करना है? आपको कुछ नहीं देना है आपको अपने आर्टिकल का लिंक दे दिते हैं आपके तो बस काम आपका हो गया अंसर आपने दे दिया और वो ट्रेंड करता रहेगा गूगल में आता रहेगा आपका आपका आर्टिकल और जो लोग इवने भी अगर इससे के रिलेटेट विश्चन सथ कर रहे हैं कि प्राइज और प्राइज लिश्ट अफ अमूल बटर इंव नाइंटीन एट युजो लोग भी सप्रश कर रहे हैं यह क्वेश्चन को उनको आपकी आर्डिकल मिलेगी डिफिनेटी मिलेगी नको आपको आर्टिकल और बहुत यासा के लिए नहीं मांग रहा है तो जैसे लिंक देंगे उसका बाद सब्मिट कर देना है ठीक है सम बटन नहीं आ रहे कि जब तक मैं आर्टिकल का लिंक नहीं दूंगा तब तक य데ates अब इस्तरीके से लिंक आपको प्राइट करना और ट्राफिक जो ही की जाज़ जदा लेना है उसके बाद हम बात करेंगे नेश्ट टॉबिक में कि पॉफॉर्मेंस यहां पर दिखाता है आपकी पॉफॉर्मेंस क्या रही कितना लोग देखें क्या कुछ किये सब कुछ यहां पर इस्टेंटली शो करता है सो अनेवल टूरल में और भी बात करेंगे तब तक लिए थैक्स पर वच्छिंग बावाँ